नमस्कार, आप देख रहे हैं LR News24x7.com और मैं हूं आफ्ताब आलम। हमारे साथ DSS के राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं शिवनंदन भारती जी। सबसे पहले एलआर न्यूज में आपका इस्तकबाल करते हैं, स्वागत करते हैं।
बहुत बहुत शुक्रिया,
जो जिम्मेदारी आपको मिली है DSS की मुख्य संरक्षक tej prtap जी ने दिया है, उसके लिए सबसे पहले मुबारकबाद आपको।
बहुत बहुत धन्यवाद।
आप पहले भी बने थे शिवनंदन जी, उसके बाद दोबारा बड़ी जिम्मेवारी सौंपी है नेताजी ने आपको। क्या कदम होगा DSS को मजबूत करने के लिए, क्या करेंगे आप?
देखिए, सबसे पहले DSS के बारे में ये एक सोच है और ये एक सोच ऐसे संत का है जिन्होंने हमेशा उनकी पारिवारिक परिवेश में ही धर्मनिरपेक्षता की बात की गई है और उन, उनकी एक सोच थी, एकांत में वो बैठे और सोचे कि आरएसएस जो उन्मादी चीज़ों को समाज में फैला रहे हैं उनको काटने के लिए इनके दिमाग में एकांत में जब वो गए और धार्मिक विचारधारा के लोग भी हैं तो इनको लगा कि हमको भी इन लोगों की तरह जो ये लोग नफरत फैलाते हैं हम मोहब्बत की अपना पैगाम देंगे और धर्मनिरपेक्ष सभी धर्मों को लेकर चलेंगे और धर्मनिरपेक्ष सेवक संघ का जो इन्होंने जो निर्माण किया उनकी जिम्मेवारी हमको दी गई और मैं अपने पूरे कर्तव्यनिष्ठता के साथ इसको निभाने की कोशिश कर रहा हूँ। और पूरे बिहार में अभी एक महीने का हम लोग का टारगेट है और चालीस हज़ार सेना तैयार करके इनके सामने खड़ा करना है गांधी मैदान में। और उस दिन से जो डंका की चोट पर हम लोग निकलेंगे तो आरएसएस वाले आपको पूरे रोड पर कहीं नज़र नहीं आएंगे।
कमेटी का विस्तार आपने कर लिया क्या?
कमेटी का विस्तार अभी ग्रेजुअली धीरे धीरे हम लोग कर रहे हैं, एक दिन में नहीं होता चूँकि उसको सेना की तरह ट्रेंड करना है। एक दिन हमारी ऑप्शन दो तरह से, एक तो हम लाठी से भी और एक्सरसाइज और जो फिजिकली फिटनेस को भी हम लोग देखते हैं, तो एक तरह से वहाँ से ट्रेंड करना और दूसरी बौद्धिक क्षमता पे भी हम लोग को करना है कि वो उसका बौद्धिक इतना विकास हो कि क्या है धर्मनिरपेक्षता का पैगाम, उनको भी जनमानस तक फैलाना है, इसीलिए हम लोग उस चीज़ पर भी लगे हुए हैं।
लगातार देख रहे हैं आप, देखते होंगे आप कि जिस तरीके से आरएसएस बीजेपी का विचारधारा, आरएसएस मतलब देखें तो प्रखंड स्तर तक अपने पैर पसार रही है, दंगे का माहौल बनाने का काम करते हैं, जिस तरीके से आपका भी कहना है साफ तौर पे, तो लेकिन उसको तोड़ने के लिए, उसके विचारधारा को तो हटाकर अपने DSS की विचारधारा को लोगों तक पहुंचाने के लिए आप क्या कर रहे हैं?
देखिए, DSS का जो हमारा विचारधारा है इसको कुछ करना नहीं है, चूँकि यहाँ के तहजीब में, हिंदुस्तान के तहजीब में भारतीय एकता और अखंडता में आप पढ़िएगा, भारतीय संविधान में इस चीज़ को निहित किया गया है, जहाँ सेकुलरिज्म की बात, जो धर्मनिरपेक्षता की बात को कही गई है। तो यहाँ पे लोगों को अवगत करा देना है कि ये लोग जय श्री राम, नारे तकबीर, इस दोनों को बीच में लड़ा कर अपना वोट की राजनीति करते हैं। और ये इन्होंने नॉन पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशंस धर्मनिरपेक्ष सेवक संघ को जो बनाया गया है, इन्होंने पहले साफ तौर पर कह दिया इसमें पॉलिटिकल लोग नहीं मिलेंगे, आपको जो लोग भी मिलेंगे इंटेलेक्चुअल पढ़े लिखे लोग, ताकि समाज को बचाने के लिए इनका एक सोच है। आदरणीय tej prtap यादव जी का, जो हमारे DSS के संरक्षक हैं, उनके सोच को हम बस लोगों को अवगत करा रहे हैं कि ये सोच है उनका। और जो धर्मनिरपेक्षता के वजह से ये धर्म की निरपेक्षता की जो बात की है, सभी धर्मों को लेके चले, और इसी के सजा के तौर पर आदरणीय lalu प्रसाद यादव जी को जेल में बंद किया गया है। उनका गुनाह क्या था, कभी गौर कीजिएगा। और जो इलीगल तरीके से उन पर जो इल्ज़ाम लगाया गया, सारा मनगढ़ंत बात है।
दो शब्द उनके लिए कहना चाहेंगे कि उनकी सज़ा को देखिए क्या हुआ, उनको जो अभी रखा गया है अभी जेल में, तो बहुत सारे चीज़ों को हम लोगों ने गौर किया। श्री tej prtap यादव जी और तेजस्वी जी भी अभी बहुत दिन रात मेहनत कर रहे हैं, उनका मेहनत रंग ला भी रहा है। और उनके लिए देखिए आदरणीय लालू प्रसाद यादव जी के बारे में जो कहा गया है, उनका था कि चमन को सींचने में पत्तियां कुछ झड़ गई होंगी। गौर कीजिएगा लफ्ज़ों पर कि चमन को सींचने में पत्तियां कुछ झड़ गई होंगी, यही इल्ज़ाम मुझ पर लगा रहे हैं बेवफाई का, मगर कलियों को जिसने अपने हाथों से मसल डाला वही दावा करते हैं चमन की रहनुमाई का। तो अभी ये लोग दंगा फसाद करवाते हैं और वही आज देखिए कितने डंके की चोट पर कर रहे हैं। नरेंद्र मोदी जी में ऐसा कुछ भी कमाल नहीं है, लेकिन फिर भी वो अपने आप को इस तरह से प्रचारित कर रहे हैं। तो हम लोगों को बस सच्चाई से लोगों को अवगत करा देना है।
आपका टैग है, लोगो है, हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई आपस में है भाई भाई, फिर लिखा उसमें सबका मालिक एक है, तो ये क्या है, कैसे जोड़ रहे हैं लोगों को, वहाँ तक कैसे आप लोग पहुँच पा रहे हैं?
ये, ये लोगों को जैसे हमारा जो टीम है उस टीम में बहुत सारे लोगों का हम लोग का वेबसाइट है, उस पर लोग जुड़ रहे हैं। और हम लोगों को चूँकि बहुत ज़्यादा प्रयास इसलिए भी नहीं, लोग स्वतः हम लोगों के पास आ रहा है, क्योंकि उन लोगों को मालूम है कि एकमात्र जो है धर्मनिरपेक्षता की बात करने वाले जो है वो संरक्षक महोदय, उनका पारिवारिक पृष्ठभूमि भी धर्मनिरपेक्षता की बात किए हैं। तो लोगों को स्वतः इसके प्रति आकर्षण है और अभी हमको बहुत ज़्यादा मेहनत नहीं करना पड़ रहा है। आदरणीय श्री ला-, tej prtap यादव जी के नाम से ही लोग हम लोग के पास आ रहे हैं। पहले उन लोगों को हम लोग कलेक्ट करके जोड़ ले रहे हैं, उसके बाद हमको संगठन को विस्तार करने के लिए जो ज़रूरत पड़ेगी हम लोग जगह जगह कैंपेनिंग करके चलेंगे। और हम लोग अवगत करा रहे हैं जो पॉलिटिकल जो अभी स-, केंद्रीय स्तर पर जो हो रही है कि, अ, नरेंद्र मोदी जी, अ, रंज देते हैं, मलाल देते हैं, रोज वादा करके टाल देते हैं। नरेंद्र मोदी जी में ऐसा कुछ भी नहीं कमाल, फिर भी बीजेपी वाले उनको उछाल देते हैं, तुम तो मामूली सा दरिया हो ऐ बीजेपी वालों, हम लोग तो सारा समंदर खंगाल देते हैं। बस उनको।
बहुत शुक्रिया बातचीत करने के लिए। शिवनंदन भारती जी थे जो साफ लफ्जों में कह रहे हैं कि डीएसएस को और मुकम्मल तरीके से मजबूत करने के लिए गांव-गांव के इलाके में जाएंगे और जो विचारधारा है धर्मनिरपेक्षता की वो सब लोगों को बताएंगे। साफ है कि बस्ती का पता अब हमें जंगल बताएगा और दानिश्वरों को रास्ता पागल बताएगा। मैला लिबास देखकर ये फैसला न कर मैं कौन सा दरख्त हूँ, ये आपको फल बताएगा। ये डीएसएस का विचारधारा, यानी कहिए कि ये शेर इन्हीं पर लागू होता है। कैमरा पर्सन संजीव आर्य के साथ Aftab Alam, LR News24x7.com।